हेलो फ्रेंड्स, अगले वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन ये है कि a particle start from rest at a distance B from a fix point. एक पार्टिकल विराम अवस्था से बी दूरी से किसी निश्चित बिंदु से स्टार्ट होता है। Under the action of the force through a fix point, fix point के ऊपर एक, उसके ऊपर एक फोर्स लगा हुआ है। The law of the force at a distance x is, x दूरी के ऊपर लगने वाला बल या त्वरण mu one minus A upon x toward the point. Okay, उस पॉइंट के, उस पार्टिकल के ऊपर एक्स दूरी से लगने वाला जो एक्सीलरेशन है mu into one minus A upon x है। जब वो toward the point x greater than A, उस बिंदु की तरफ है जिसके लिए एक्स बड़ा है ए से। बट आगे कहना चाह रहा है कि mu A square upon x square minus A upon x from the same point at x less than A, और उस बिंदु से जब एक्स छोटा है ए से। Okay, prove that it will oscillate through a space. आपको दिखाना है कि पार्टिकल जो मूव करता है वो इस दूरी के बीच में, इस स्पेस के बीच में मूव करता है। क्लियर है ना? ज़रा समझने की कोशिश करना। मान लिया जाए ये मेरा कोई स्ट्रेट लाइन है और ये वाला पॉइंट बी है जो कि पार्टिकल का स्टार्टिंग पॉइंट है, और ये वाला पॉइंट मेरा कोई फिक्स पॉइंट ओ है। क्लियर है ना? और मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये जो दूरी है ओ बी, ये वाली दूरी मेरी कितनी है, बी है। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। यहाँ से कुछ दूरी के ऊपर एक पॉइंट ए है, सपोज that ये वाला पॉइंट ए है, और ये जो ओ ए है ये वाली दूरी मेरी ए है, ये वाली दूरी, नो प्रॉब्लम। इन दोनों पॉइंट के बीच में क्यों मेरे को एक्स लेस देन ए रखना है और एक्स ग्रेटर देन ए रखना है, इन दोनों के बीच में एक पॉइंट पी है। सपोज that ये वाला पॉइंट मेरा कितना है, पी, और ये वाली दूरी कितनी है, एक्स है, ये वाली दूरी। क्लियर? आगे कहना चाह रहा है कि एक्स ग्रेटर देन ए हो या फिर एक्स लेस देन ए हो, सेम बिंदु से। मान लिया ये वाला पॉइंट है कोई सेम बिंदु सी, यहाँ मान लो आप ये बिंदु है सी जिससे कैलकुलेट करना है। ओके, इससे कहना चाह रहा है कि भाई पार्टिकल अगर इसके इस तरफ है या इसके इस तरफ है तो पार्टिकल जो ऑसिलेट करता है वो बी सी के बीच में ऑसिलेट करता है। अर्थात आपको प्रूफ क्या करना है, आपको कैलकुलेट ये करना है कि we want to prove that, हम लोगों को सीधी ये करना है, we want to prove that जो दूरी बी सी है, <clears throat> ये जो दूरी बी सी है, बी सी को दिखाना है बी स्क्वायर माइनस के A square upon B, ये हमारा टारगेट है। ओके, थोड़ी सी थ्योरी है, लिख रहा हूँ, ज़रा समझने की कोशिश करना। सपोज दैट, बहुत शॉर्ट में लिखूँगा, O is a fix point. O मेरा कैसा बिंदु है भाई? फिक्स बिंदु है। O B is equal to कितनी है? बी है। O A is equal to कितनी है? ए है। और पी कोई दूसरा पॉइंट लिया, O P is equal to कितनी है? मेरे पास एक्स है। और पार्टिकल जो स्टार्ट होता है रेस्ट से स्टार्ट होता है, बिंदु बी से स्टार्ट होता है। स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ पार्टिकल क्या है भाई? स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ पार्टिकल है, यानी जहाँ से पार्टिकल स्टार्ट हो रहा है, इज बी। क्लियर? प्रूफ क्या करना है? ये जो पॉइंट सी है, मान लिया जाए ये कोई पॉइंट सी है जिसके लिए x ग्रेटर देन ए है और x लेस देन ए है। ओके, बताऊंगा किस तरीके से है। इसके लिए आपको दिखाना है कि बी सी जो है ना ये होना चाहिए बी स्क्वायर माइनस के A square upon B. No problem, आगे की तरफ चलते हैं। पहला केस लेता हूँ भाई, केस नंबर वन, और इसको स्टडी करता हूँ। मैं कहना चाह रहा हूँ मोशन कहाँ से कहाँ तक, from B to A, B से ए तक मोशन के लिए। ध्यान से सुनना, एक्स ये है, ए ये है। इस केस में क्या हो रहा है जरा आप ग्राफ को देखो। बी टू ए के लिए एक ग्राफ बनाता हूँ, ये मेरा बी पॉइंट है, ये वाला पॉइंट यहाँ मेरा, आप यहाँ मान लो ए, और ये वाला पॉइंट ओ है। ओके, और पी पॉइंट यहाँ पड़ा हुआ है, वेरिएबल पॉइंट पी यहाँ है। ये वाली दूरी मेरी ए है और ओ पी ये वाली दूरी मेरी एक्स है, जो ग्राफ के अंदर मैंने शो की है। बी से पार्टिकल ए तक आता है, तो जाहिर सी बात है इस केस में क्या होगा, मेरे पास एक्स बड़ा होगा ए से। देखो आप, ये वाली दूरी एक्स है, ये वाली दूरी ओ है, बिंदु ओ से दूरी का मेजरमेंट किया जाता है। क्लियर है ना? तो नाउ इक्वेशन ऑफ मोशन की बात करूंगा, ध्यान से सुनना। So that equation of motion मेरे पास क्या आ जाएगा, ये होगा मेरे पास d two x over d t square is equal to कितना होगा, माइनस के mu one minus a upon x. आप खुद भी समझ सकते हो, क्वेश्चन के अंदर बिल्कुल साफ साफ कह रहा है, टुवर्ड द फिक्स पॉइंट की बात कह रहा है, टुवर्ड द पॉइंट यानी भाई जाहिर सी बात है एक्स घट रहा है, पार्टिकल इस तरफ आ रहा है। यहाँ से देखो आप, पार्टिकल बी से चल रहा है, आपको डाउट ना लग जाए, पार्टिकल कहाँ से चल रहा है, पार्टिकल बी से चल रहा है, पार्टिकल ओ की तरफ आ रहा है, अर्थात एक्स घट रहा है। जब एक्स घटता है तो इक्वेशन ऑफ मोशन में किसका निशान लगाते हैं, माइनस का। देखो आप क्वेश्चन के अंदर साफ साफ दिया हुआ है, law of the force at a distance x is this, जब एक्स ग्रेटर देन ए है, यानी एक्स ग्रेटर देन ए के लिए जो मेरे पास एक्सेलरेशन की वैल्यू है वो दे रखी है mu one minus a upon x. Okay, यहाँ से आगे की तरफ चलता हूँ, उसके बाद ग्राफ की ज़रूरत पड़ेगी, किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी पेपर उठा कर आपको समझा दूंगा मैं। ओके चलो भाई, तो यहाँ से मेरे पास क्या निकला, suppose that this is equation one, मेरा वही पुराना मेथड, मैंने इसको मल्टीप्लाई किया, कितने से मल्टीप्लाई किया, two into d x over d t से मल्टीप्लाई किया एंड इंटीग्रेट किया मैंने इसको with respect to theta, sorry with respect to t, t के रिस्पेक्ट में किसको किया, ऑफ इक्वेशन वन, ये भी लिख रहा हूँ मैं साथ साथ किसको कर रहा हूँ। तो इधर मेरे पास निकल कर के आया two into d x over d t into d two x over d t square is equal to minus के mu integration of two into d x over d t one minus a upon x into d t. Clear है ना? यहाँ से जो रिजल्ट बना मेरे पास, आप तो जानते ही हो इधर कितना बनेगा, ये निकल करके आया d x over d t का complete square is equal to, यहाँ से हुआ माइनस के दो म्यू, तो ये हुआ भाई इंटीग्रेशन इस डी टी से d t cancel, one minus a upon x into d x, कितना निकल करके आया भाई <clears throat> D x over d t का complete square is equal to minus के टू म्यू, ये कितना निकल गया मेरे पास इंटीग्रेशन के बाद, वन का इंटीग्रेशन हुआ मेरे पास x minus a log x minus a log x. आप जानते हो integration one upon x d x बराबर log x होता है। इंडेफिनिट इंटीग्रेशन था, प्लस आर्बिट्रेरी कांस्टेंट सी ले लिया। ओके, यहाँ से मैं आगे की तरफ बढ़ा, मेरे पास रिजल्ट निकल करके आया भाई। <clears throat> एक बार फिर लिख दूँ इसको मैं, ये हुआ मेरे पास कितना, d x over d t का complete square is equal to minus के टू म्यू, और यहाँ हुआ मेरे पास x minus a log x plus arbitrary constant c. Suppose that ये इक्वेशन सेकंड है, मैं कंडीशन लगा रहा हूँ एट पॉइंट बी के ऊपर, ज़रा आप समझने की कोशिश करना। एट पॉइंट बी, देखो क्या कह रहा हूँ भाई मैं, ये मेरा बी पॉइंट है, बी पॉइंट के ऊपर पार्टिकल स्टार्ट हुआ, रेस्ट की पोजीशन में था। क्वेश्चन के अंदर भी कह रहा है कि particle start from the rest, विराम अवस्था से पार्टिकल स्टार्ट होता है। तो एट पॉइंट बी के ऊपर रिजल्ट कितना निकलेगा भाई, एक्स इज इक्वल टू कितना होगा, एक्स इज इक्वल टू होगा मेरे पास O B is equal to बढ़ करके बी हो जाएगा, और we is equal to कितना होगा मेरे पास, d x over d t की वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो। पार्टिकल विराम अवस्था में है। मैंने इस कंसेप्ट का यूज़ किया और रिजल्ट निकाल लिया। देखता हूँ मेरे पास रिजल्ट क्या आता है भाई यहाँ से। तो मैं कहना चाह रहा हूँ putting x is equal to b and d x over d t is equal to zero in equation number two. Second equation के अंदर ये रिजल्ट पुट करूँगा मैं। मैं कह रहा हूँ पुटिंग, क्या पुट कर रहा हूँ भाई मैं, x बराबर b and d x over d t is equal to zero in second equation. Equation number two के अंदर मैंने दोनों रिजल्ट पुट किए और आगे बढ़ा। ये तो हुआ मेरा ज़ीरो इज इक्वल टू, ये कितना हुआ भाई, माइनस के टू म्यू माइनस के टू म्यू, ये हुआ बी माइनस के ए लॉग बी प्लस के सी। यहाँ से सी की वैल्यू कितनी निकल करके आई, सी इज इक्वल टू हुआ टू म्यू बी माइनस के ए लॉग बी। सी की वैल्यू सेकंड इक्वेशन के अंदर पुट कर रहा हूँ। मैं लिख भी रहा हूँ कि putting C is equal to two mu B minus A log B in second equation. मैंने वैल्यू पुट की और रिजल्ट निकाला। ये निकल करके आया d x over d t का complete square is equal to minus के टू म्यू। देखो आप पहले यही लिखा माइनस के two mu x minus a log x minus c की वैल्यू है टू म्यू, सॉरी ये प्लस है, two mu b minus a log b. ये मेरी थर्ड इक्वेशन बनी। अब यहाँ से आगे की तरफ चलता हूँ और अगला रिजल्ट कैलकुलेट करता हूँ। तो मान लिया जाए यहाँ से मेरे पास जो है, मैं इसको सॉल्व करूँगा और रिजल्ट निकालूँगा। ये निकला d x over d t का complete square is equal to, मैंने इसके अंदर से दो म्यू कॉमन ले लिया और इसको सेट किया मैंने। दो म्यू मैंने कॉमन लेने के बाद देखता हूँ मेरे पास क्या बचा भाई। ये बना मेरे पास b minus a log b minus के x minus a log x. मेरे ख्याल से यहाँ तक कि कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। ओके, सपोज दैट ये मेरी इक्वेशन नंबर फोर है। आगे कहना चाह रहा हूँ, पहले लिख दूँ बाद में समझा दूंगा। सपोज दैट, या मैंने मान लिया, बात एक ही है। Suppose that capital V is velocity at point A, at point किसके ऊपर, एट पॉइंट ए, और एट पॉइंट ए के ऊपर एक्स इज इक्वल टू कितना होगा, ए होगा। जरा समझने की कोशिश करना मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ भाई। मेरा जो पार्टिकल था <clears throat> मेरा जो पार्टिकल था, पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट हुआ, पार्टिकल आते आते यहाँ से तो विराम अवस्था में था भाई। जब विराम अवस्था में था तो v is equal to zero था। पार्टिकल ऐसे चलना शुरू हुआ, चलना शुरू हुआ, पॉइंट ए के ऊपर पहुंचा, तो जाहिर सी बात है पॉइंट ए के ऊपर कोई ना कोई तो वेलोसिटी होगी। मैंने इसको कितना मान लिया कि ये वेलोसिटी v है। ओके, वेलोसिटी तो v हो चुकी। पॉइंट ए से ओ की दूरी कितनी है, ओ ए इज इक्वल टू कितना है, ए। ओके, समझ में आती है ना, मैं उसी की बात कह रहा हूँ।
भाई पार्टिकल जब चलना शुरू होगा, चलते चलते पार्टिकल किस पॉइंट के ऊपर पहुंचेगा, ए के ऊपर पहुंचेगा। मैं वही कह रहा हूँ कि पार्टिक पॉइंट ए के ऊपर पार्टिकल की वेलोसिटी कितनी है, ए है, और इसके लिए एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। जब x is equal to A हो जाएगा तो मैं आगे की तरफ चलता हूँ और अपना रिजल्ट निकालता हूँ। तो यहाँ से मेरे पास रिजल्ट निकल करके आएगा कितना, आप भी इस चीज़ को जानते हो कि D x over D T की वैल्यू कितनी होती है, वी होती है। मैंने इसी कंसेप्ट का यूज़ किया। Now putting capital V is equal to D x over D T x is equal to A in four equation. जैसे ही मैं दोनों के दोनों रिजल्ट रखूँगा, रिजल्ट रखने के बाद मेरे पास क्या रिजल्ट निकलेगा भाई फाइनली, देखो आप भी, इधर तो हो जाएगा D x over D T की वैल्यू कितनी है, वी। ये हुआ मेरे पास V square, capital V square तो ये हुआ, इज इक्वल टू इधर कितना हुआ टू म्यू ये हुआ, और यहाँ टू म्यू आने के बाद ये हुआ मेरे पास कितना भाई, B minus A log B minus X की जगह मैंने क्या डाला भाई, ए लॉग बी डाला, ए लॉग ए होगा भाई ये, ए लॉग ए, एक minute, B minus A log B minus के ए एक्स की जगह और minus A log A, minus A log A, X की जगह ए डालते ही B minus A log B, X की जगह ए डालते ही ए माइनस के, जरा सी गलती कर दी है यार, एक दो तीन चार स्टेप है ना, एक दो तीन चार पाँच स्टेप कर दिए, इसे कट कर दो, minus A minus A log A. Okay, इस वी को मैं फिर से लिख रहा हूँ और फिर मैं आगे की तरफ बढ़ जाऊँगा। तो वी स्क्वायर की वैल्यू निकल करके आई कितनी भाई, <clears throat> दो म्यू, <clears throat> दो म्यू के बाद ये हुआ कितना मेरे पास, B minus A minus A log B minus A log A.
ओके, ये एक स्पेशल इक्वेशन है जिसका मैं यूज़ करने वाला हूँ, इसीलिए इसको अंडरलाइन कर दिया मैंने। सपोज दैट ये इक्वेशन नंबर ए है। एक कैलकुलेशन तो मैं कर चुका, अब मैं कैलकुलेशन के सेकंड पार्ट की तरफ चलूँगा और उसके अंदर देखता हूँ मेरे पास क्या होगा, कैसे होगा। भाई हमारा जो पार्टिकल है वो कहाँ तक पहुँच चुका है? पार्टिकल बिंदु ओ से बी से चला और पार्टिकल ए तक पहुँच चुका। ए के ऊपर वेलोसिटी भी मैंने कैलकुलेट कर ली, ठीक है ना, आपके सामने है, देखो ना आप भाई। क्वेश्चन के सेकंड पोर्शन की तरफ चलते हैं। आगे कहना चाह रहा है कि जब x लेस देन ए है तो एक्सीलरेशन ये है। अब पार्टिकल ए से स्टार्ट होगा, पार्टिकल जो है ना ओ तक आएगा, यहाँ तक आएगा, ओके। लेकिन पार्टिकल यहाँ तक ना आकर के सी के बीच में ही ऑसिलेट होगा, तब मेरे को बी सी निकालनी है, समझने की कोशिश करना। अब पार्टिकल कहाँ से स्टार्ट होगा? ए से। पार्टिकल को आना कहाँ तक है? ओ तक आना है। नाउ इक्वेशन देखो आप, इक्वेशन ऑफ मोशन लगाऊंगा मैं ओ से ए के लिए, अलग से अगर आप बना देता हूँ। ये ए है, अब ये ओ है, ओ ए ये वाली दूरी ए है, यहाँ पॉइंट सी है, इसके ऊपर वेलोसिटी we है। Okay, equation of motion, equation of motion किसके लिए भाई? फॉर ओ ए या ओ टू ए, या आप ऐसे ही बोल सकते हो from A to O. A से स्टार्ट होगा, ओ तक आएगा। इसके लिए एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी दे रखी है, एक बार एक्सेलरेशन देखो कितना दिया हुआ है। पार्टिकल का जो एक्सेलरेशन दे रखा है वो ये दिया हुआ है, दिया हुआ है ना। चलो इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज़ किया मैंने, सो दैट मेरे पास d two x over d t square की वैल्यू कितनी निकलेगी, सो दैट ये रिजल्ट निकल करके आएगा मेरे पास d two x over d t square is equal to होगा म्यू, और यहाँ कितना होगा भाई, a square upon x square minus a upon x. सवाल पैदा होता है कि भाई ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, आप फिर इस चीज़ को समझो। अब पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, पार्टिकल इस तरफ आ रहा है, एक्स यहाँ से यहाँ तक था, अर्थात अब की बार ये पॉजिटिव होगा। ओके, देखो आप, ये वाली दूरी थी एक्स की, ये वाली दूरी थी ए, तो पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट हुआ, ऐसे ऐसे चला, अर्थात दिस इज पॉजिटिव। क्लियर। आगे की तरफ चलता हूँ, जब ये पॉजिटिव हो चुका तो भाई सपोज दैट ये मेरी इक्वेशन नंबर, आप इसको आर मान लो, मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ वही पुराना method, multiply by two into d x over d t, और मैं इंटीग्रेट करूँगा, इंटीग्रेट करूँगा किसके रिस्पेक्ट में, विद रिस्पेक्ट टू टी। कौन सी इक्वेशन को, आर इक्वेशन को। ओके, और अब यहाँ से फिर रिजल्ट देखने की मैं कोशिश करूँगा, देखता हूँ मेरा रिजल्ट क्या बनता है और कैसे आता है। तो यहाँ से मेरे पास निकल करके आया इधर integration of two d x over d t into d two x over d t square into d t is equal to integration of mu तो बाहर आ चुका, a square upon x square minus a upon x into two into d x over d t into d t. Clear है ना? मेरे ख्याल से आपको कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। मैंने इसको इंटीग्रेट किया और अगला रिजल्ट कैलकुलेट कर लिया। देखो भाई, जब मैं यहाँ से इस स्टेप को इंटीग्रेट करूँगा, इस स्टेप को ये निकल कर के आएगा d x over d t का complete square is equal to mu तो ये है ही, इंटीग्रेशन ऑफ डी टी से डी टी कैंसिल हो जाएगा, ये होगा a square upon x square minus a upon x into two और ये हो जाएगा डी एक्स। आप समझते हो उस चीज़ को। ओके, चलो भाई आगे की तरफ चलता हूँ। तो यहाँ से मेरे पास जो अगला रिजल्ट बन करके आया भाई, अब इंटीग्रेट करूँगा मैं और उसका रिजल्ट निकालूँगा, देखता हूँ क्या बनता है। इधर हुआ मेरे पास कितना, d x over d t का complete square is equal to, भाई आप खुद भी समझ सकते हो दो म्यू तो ये है ही, एक एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन कितना होगा, minus a square upon x नहीं होता क्या? बताने वाली बात नहीं है ये, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ। ये होगा एक्स की पावर इंटीग्रेशन एक्स की power minus two into d x, क्या होगा इसका integration, minus two plus one बटे माइनस टू प्लस वन बराबर कितना, माइनस वन अपॉन एक्स। समझते हो आप। अगले वाला स्टेप कितना निकला, माइनस A log x, indefinite integration है, प्लस आर्बिट्रेरी कांस्टेंट मैंने डी ले लिया, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो यहाँ से मेरे पास कितना निकला भाई, ये हुआ d x over d t का complete square is equal to, ये हुआ टू म्यू और ये हुआ माइनस के कितना भाई, minus a square upon x minus a log x plus के आर्बिट्रेरी कांस्टेंट डी। आगे की तरफ चलते हैं भाई, आप समझने की कोशिश करना, जो मेरा ग्राफ है उस उसी पॉइंट की बात करूंगा जहां से मैं चला था। देखो आप, ये मेरा ग्राफ था जो इधर रखा हुआ है, यहाँ से देख लो आप, ये ग्राफ है। मैं कह रहा हूँ पॉइंट ओ ए के ऊपर, शॉर्ट में लिख रहा हूँ, स्पेस कम है मेरे पास। पॉइंट ए पर, एट पॉइंट ए, बिंदु ए के ऊपर एक्स इज इक्वल टू कितना होगा भाई, पॉइंट ए के ऊपर एक्स इज इक्वल टू कितना है, एक्स बराबर ए है, और v is equal to कितना है, देखो आप यहाँ वेलोसिटी v थी, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, we square बराबर है मेरे पास कितना, ये है टू म्यू आपके सामने है, two mu b minus a minus a log b minus a log a, इन दोनों कंसेप्ट का मैं यूज़ करूँगा। ओके चलो भाई, दोनों कंसेप्ट का यूज़ कर रहा हूँ एट पॉइंट ए के ऊपर। तो ये कितना निकल गया इधर, ये तो निकला we square की वैल्यू कितनी हुई भाई, यहाँ से d x over d t की वैल्यू we square होती है, इधर तो निकला, यहाँ निकला टू म्यू, टू म्यू के बाद कितना बना b minus a minus a log b minus sorry plus a log a, ये प्लस का बेटा जरा सी मिस्टेक कर दी है मैंने, प्लस ए लॉग ए है, प्लस है यहाँ पे, ये इधर देख लूँ मैं, कभी इधर भी मिस्टेक कर रखी हो, यहाँ ये प्लस है। क्या है result, b minus a minus a log b, b minus a minus a log b plus, okay ये वाला जो है ना, ये वाला यहाँ प्लस है बेटा, ये b minus a minus a log b ये प्लस है। ओके जरा सी मिस्टेक कर दी थी, क्लियर है ना। आगे की तरफ चलते हैं। तो b minus a minus a log b plus A log A is equal to ये कितना हुआ? टू म्यू एक्स बराबर कितना रखा मैंने? ए, ये हुआ minus A square upon A minus कितना निकला? ए लोग ए एक्स की जगह प्लस के कितना हुआ? डी। क्लियर? मैं डी की वैल्यू निकाल रहा हूँ। डी बराबर मेरे पास निकल करके आएगा, ये तो हुआ दो म्यू, ये इधर आ जाएगा भाई, कितना निकला? ये हुआ दो mu B minus A minus A log B plus A log A, और ज़रा ध्यान से देखना ये भी माइनस ये भी माइनस, तो इधर आने के बाद क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा प्लस, कितना होगा? दो म्यू, और ये होगा यहाँ पे कितना? ए प्लस ए के से ए कैंसिल हो जाएगा, A plus A log A, A log A is equal to कितना? डी। क्लियर? जो इसमें से कट होगा मैं कट कर दूंगा भाई, और उसके बाद आगे की तरफ चलूँगा मैं, थोड़ा सा खतरनाक रिजल्ट निकलेगा। डी बराबर जो निकल करके आया कितना हुआ भाई? दो म्यू, दो म्यू कॉमन, कितना हुआ ये? B minus, B minus A log B, B minus के A minus A log B plus A log A plus A plus A log A. मेरे पास डी की वैल्यू कितनी निकल करके आए भाई? भाई दो म्यू तो ये है ही, दो म्यू तो ये है ही भाई, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, प्लस ए लोग ए, ज़रा समझने की कोशिश करना, और प्लस ए लोग ए, ये हुआ B minus, B minus A log B, एक ये एक ये प्लस टू ए लोग ए, यही निकला ना। यहाँ से मैं डी की वैल्यू निकाल लूँगा, उसके बाद आगे की तरफ बढ़ जाऊँगा। जरा देखना डी की वैल्यू क्या निकल करके आएगी। डी इज इक्वल टू निकला टू म्यू तो ये है ही, यहाँ से हुआ मेरे पास B minus A log B प्लस इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, ए लॉग ए का स्क्वायर लिख दूँ, ए लॉग ए का स्क्वायर, इन दोनों के ऊपर लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करी। डी इज इक्वल टू कितना निकला भाई, दो म्यू, और दो म्यू होने के बाद ये हुआ बी प्लस, ज़रा समझने की कोशिश करना, इन दोनों में से एक कॉमन ले लिया ए, और यहाँ हुआ कितना भाई, log a square, log a square minus के लॉग बी। क्लियर है ना। आगे की तरफ चल लेते हैं, यहाँ से इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है, डी के, डी की वैल्यू डालूंगा मैं, लेकिन पहले इसी को सॉल्व कर लूँ। तो डी इज इक्वल टू कितना निकला, टू म्यू, ये हुआ बी प्लस के ए, इसको इससे डिवाइड किया मैंने, कितना निकल गया, log a square upon b. Clear है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो भाई मैं वैल्यू डालता हूँ और रिजल्ट निकालता हूँ। मैं कहना चाह रहा हूँ putting the value of D इस इक्वेशन के अंदर यहाँ पुट करूँगा, इस इक्वेशन के अंदर। सपोज दैट ये इक्वेशन एफ है। ओके, लेक्चर बहुत बड़ा हो चुका, चलो खैर कोई बात नहीं भाई, मजबूरी है मेरी यहाँ तक कैलकुलेट करने की। मैं कह रहा हूँ putting D is equal to two mu B plus के log a square upon b in equation number F. Okay, तो जैसे ही मैंने ये वैल्यू पुट की मेरे पास रिजल्ट कितना निकला, ये निकला d x over d t का, d x over d t का complete square is equal to ये हुआ two mu a square minus के a square upon x minus के a log x plus D की वैल्यू कितनी है टू म्यू, ये हुआ b minus a log a square upon b. Clear है ना। लास्ट स्टेटमेंट लिख रहा हूँ, फिर क्वेश्चन के सेकंड पार्ट के अंदर स्विच कर जाऊँगा मैं। भाई यहाँ से माइनस का निशान कॉमन ले लो, d x over d t का complete square is equal to minus मैंने कॉमन ले लिया, ये हुआ माइनस के टू म्यू, और यहाँ से हुआ कितना a square upon x plus के ए लॉग एक्स प्लस के टू म्यू कितना हुआ बी प्लस के, सॉरी ये देखो प्लस का निशान है, फिर मैंने इसके अंदर गलती कर दी थी, डी प्लस चल रहा है, ये प्लस है बेटा यहाँ, B plus A log A square upon B. कोई अगर दिक्कत हो, कोई अगर आपत्ति हो, you can directly ask me. Okay, suppose that ये इक्वेशन नंबर जो है ना अपने नाम से दे रहा हूँ, जेड है। आगे की तरफ चलते हैं भाई, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है लेकिन कोई बात नहीं। क्वेश्चन के सेकंड पार्ट के अंदर मैं इसको कंप्लीट कर दूंगा, स्टॉप करता हूँ यहीं तक।